साथियों, मैं आज बालक सुभास को नेताजी बनाने वाली, उनके जीवन को तब त्याग और तितिक्छा से घड़ने वाली बंगाल की इस पुन्य भूमी को भी आधर पुर्वक नमन करता हूं। गुरुदेव स्री रविंद्रना टगोर, बंकिम चंद्र चत्रोपाध्याय, शरत चंद्र जैसे महापूर्स्वने इस पुन्य भूमी को राष्ट भक्ति की भावना से भड़ा है। स्वामी रामक्रिष्ण परमहुस, चैतन्य महाप्रभू, श्री अरवेंदो, मा शार्दा, मा आननमाई, स्वामी विवकानन, श्री स्री ठाकुर अनुकुल चंद्र जैसे संतों ने इस पुन्य भूमी को बैराग्य, सेवा और आध्यात्म से अलोकिक बनाया है। इश्वर चंद्र विद्या सागर, राजा राम मोहन राय, गुर्चन ठाकोर, हरिश्चंद्र ठाकोर, जैसे अनेक समाज सुधारक, समाजिक सुधार के अग्रूतुतों ने इस पुन्य भूमी से देश में नए सुधारों की नीव भरी है। जग्दिश्चंद्र बोज, पीसी रॉय, एसेन बोज, मेगनाथ सा, अंगिनत भईज्यानिकों ने उस पुन्य भूमी को ज्ञान विज्ञान से सीचा है। ये वही पुन्य भूमी है जितने देश को उसका राष्ट्र गान भी दिया है और राष्ट्र गीत भी दिया है। इसी भूमी ने हमें देश बद्दू चिंत चित रंजन्दास डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी और हम सभी के प्रिय भारत रतना प्रणब मुखर जी से साक्षात कार कराया है। मैं भूमी के ऐसे लाखों लाख महान व्यक्तितों के चर्णों में भी आज इस पवित्र दीन पर परपड़ाम करता हूँ।